नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आप सभी का स्वागत करते हैं मौर्या क्लासेस में। विद्यार्थी मित्रों, आज हम आपके सामने एक ऐसी चीज़ें प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो आपको बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। ये स्पेशल वीडियो है क्लास 10th वालों के लिए। आप सभी लोगों को पता चल गया होगा कि नया blueprint आ चुका है, ठीक है। 2 दिन पहले ही जाहिर किया गया था कि blueprint आ गई है। अब बच्चों, इसी blueprint को मैं एनालाइज और रिसर्च करके आप लोगों के समक्ष यहाँ पर बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा। अब आपको क्लास 10th में 80 में से 80 मैथमेटिक्स में जरूर आएंगे। लाने का ट्रिक और तरीका कैसे मैं समझा रहा हूँ, किस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मेरे अकॉर्डिंग बच्चों, अगर आपने मैथमेटिक्स को तैयारी किया, ओपन चैलेंज कह रहा हूँ बच्चों, ठीक है, मैथमेटिक्स में आप पेपर जबरदस्त लिख कर आओगे और पूरे में से पूरे मार्क्स आएंगे भी। और मैं आपको यहाँ पर यह भी तरीका बताऊंगा कि बोर्ड के अंदर पास कैसे होना है, और दूसरा तरीका यहाँ पर बताऊंगा कि कौन से बच्चों का सपना है कि मैथ के अंदर 80 में से 80 रिजल्ट लाना है। और अगर आप लोगों की इच्छा है कि 80 में से 80 लाना है तो कैसे लाना है, उसका पूरा प्रॉपर एनालाइज रिसर्च और करके बड़ा मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। तो बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा, बस वीडियो में बने रहना है बच्चों। आपको एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा, ध्यान से समझने की कोशिश करोगे तो आपको एक एक टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पर गुजरात माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक शिक्षण बोर्ड गांधीनगर, शैक्षणिक वर्ष 2023-24 का बच्चों ये blueprint है, ठीक है। धोरण 10 यानी क्लास कक्षा 10, class 10, सब्जेक्ट यानी विषय गणित। कौन सा सब्जेक्ट है गणित में? बेसिक। और इसका कोड क्या है बच्चों? इसका कोड है 018। बहुत सारे बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है कि सर ये 018 का मतलब क्या होता है, ये कोड का मतलब क्या होता है। बच्चों ये जो कोड है ये गणित का कोड है। आपको जब बोर्ड का पेपर मिलेगा ना, उसके अंदर लिखा हुआ नहीं रहेगा कि ये गणित का पेपर है, ठीक है। उसके अंदर लिखा हुआ नहीं रहेगा कि ये गणित का पेपर है, तो उसके अंदर क्या लिखा होगा, उसके अंदर ये वाला कोड लिखा होगा और ये वाले कोड से हम लोग पहचान जाएंगे कि ये गणित का पेपर है, ठीक है। वार्षिक परीक्षा के लिए बड़ा यानी जो सेकेंड एग्जाम और वार्षिक जो परीक्षा आएगा वो इसी के अकॉर्डिंग ही आएगा, ठीक है। और इससे डिटेल में इसी के डिट्टो डिट्टो इसी की तरह होगा, कॉपी पेस्ट, थोड़ा भी चेंजेस नहीं होगा। और अगर चेंजेस होता भी है ना तो माइनर चेंजेस होगा जो नॉर्मली आप लोग टेक ओवर कर ही सकते हो। प्रश्न पत्र का परिरूप यानी कि उसका blueprint. और बच्चों आपका बोर्ड का जो टाइमिंग होगा वो 3 घंटे का होगा, और पेपर जो होगा बच्चों वो आपका 80 नंबर का होगा। और बच्चों 80 में से आपको पास होने के लिए 26 मार्क्स लाना होता है। लेकिन अगर इसको हम 80 को 100 में कन्वर्ट करेंगे बच्चों तो 100 में से आपको लाना रहेगा 33 मार्क्स। बस इस बात को माइंड में फिट करना बच्चों। अब ये कैसे आएगा बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा, समझते चलिए, ठीक है। यहाँ पर बच्चों थोड़ा नोट लिखा हुआ है कि आप परिरूप किसके किसके लिए यूजफुल होगा बड़ा, विद्यार्थियों के लिए, टीचरों के लिए, और जो पेपर सेट बनाता है जैसे कि गाला, मार्वल और भी बहुत अन्य प्रकाशन जो होते हैं बड़ा, ये लोग जो पेपर तैयार करते हैं वो इसी के अकॉर्डिंग ही क्या करते हैं, पेपर को रेडी करते हैं, सेट करते हैं, ठीक है बच्चों। और आप लोगों को बड़ा 5-5 पेपर प्रैक्टिस के लिए दिया जाता है। और सब बच्चे कहते हैं कि सर पेपर सेट कौन सा लेना चाहिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा बच्चों कि पेपर सेट कोई भी लो, पेपर सेट कोई भी लो, सिर्फ पेपर सेट प्रैक्टिस के लिए होता है बच्चों, ठीक है। कभी ये मत सोचा करो कि जरूरी थोड़ी कि उसी पेपर सेट में से ही आए, ऐसा जरूरी नहीं होता बच्चों। पेपर सेट आप कोई भी ले सकते हो, बस हमें क्या करना होता है, प्रैक्टिस करनी होती है उसकी। मतलब जरूरी नहीं कि वही क्वेश्चन आए, उसके जैसा क्वेश्चन आएगा वो क्वेश्चन नहीं आएगा, ऐसा मत सोचा करो, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, इसी के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, पेपर सेट चेंज करते हैं। हाँ, इन्होंने कहा और गुजरात सरकार ने ये भी कहा था कि भाई इस प्रश्न पत्र में अगर थोड़ा बहुत चेंजेस होता है ना तो उसकी चेंजेस करने का छूट भी दिया गया है मॉडरेटर को, मतलब जो पेपर डिजाइन करता है या जो पेपर सेट निकालता है वो लोग थोड़े बहुत चेंजेस भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बच्चों हेतु और प्रमाणिक गुणभार, तो ये बड़ा आपके कोई काम का नहीं है, ये सिर्फ टीचरों के लिए है। लेकिन अगर आपको नॉलेज वर्क के लिए जानकारी लेना है तो बड़ा इसे हम नेक्स्ट वीडियो में आपको समझा देंगे। अभी जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। प्रश्न ने प्रकार और गुणभार, तो बच्चों मैं बता देता हूँ यहाँ पर प्रश्नों की संख्या और उसके विकल्प। अगर बात करूँ हेतु लक्ष्य मतलब कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपको सेक्शन ए में पूछा जाएगा। बेटा अब आपको एमसीक्यू मिलने वाले टोटल 24 क्वेश्चन होंगे और कितने मिलेंगे आपको यहाँ पर 24 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। पहले बच्चों आपको 9 मिलता था, जनरल विकल्प के साथ मिलता था तो, और अभी जनरल और बी जनरल के साथ मिल रहा है तो आपको कितने क्वेश्चन करने, 13। अब 13 क्वेश्चन आएंगे। पहले बच्चों 6 आता था, अब 9 हो गया। पहले अब 5 था, अब कितना हो गया, 8 हो गया। तो यानी ये एक चीज का बेनिफिट हो ही गया है, ठीक है। यहाँ पर section A, section B, section C, section D. अब मैं आपको बता रहा हूँ कि हर चैप्टर वाइज का वेटेज कितने का है, और आपको यहाँ पर यह भी समझाऊं कि बोर्ड के अंदर टॉप कैसे करना है, सब चीजें समझाऊंगा, बस आपको वीडियो में बने रहना है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब यहाँ पर देखो प्रकरण प्रमाणे गुणभार, इसका मतलब होता है चैप्टर वाइज बच्चों आपको यहाँ पर दिया गया है कि कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का है और मैं आपको कौन कौन सा चैप्टर करना चाहिए और जिससे हम पास हो जाएं, हम वो भी समझाने वाले हैं। बहुत ही डिटेल में समझाएंगे, बस वीडियो को अंत सुधी देखना है। अगर थोड़ा भी मेरा वीडियो पसंद आता है या समझ में आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना है, ठीक है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए एनालाइज और रिसर्च करके वीडियो बना रहा हूँ बच्चों, थोड़ा बहुत तो हेल्प मुझे भी करनी ही पड़ेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ चैप्टर नंबर 1। तो चैप्टर नंबर 1 बच्चों पहले 2 नंबर का आता था और अभी भी कितने नंबर का है, 2 ही नंबर का, मतलब पहले चैप्टर में कोई भी चेंजेस नहीं है। दूसरा चैप्टर बहुपदी बच्चों पहले 6 नंबर का आता था और अभी भी 6 नंबर का, मतलब दूसरे में भी कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। और अगर बात करूं बच्चों तीसरा चैप्टर पहले बड़ा 4 नंबर का आता था और अभी सीधा 8 नंबर का कर दिया गया है, तो ये बेनिफिट आपको मिल रहा है। चैप्टर 4 बच्चों पहले 5 नंबर का था, अब सीधा 7 नंबर का कर दिया गया है। और चैप्टर 5 जो था वो 8 नंबर का था, बड़ा सीधा 13 नंबर का कर दिया गया है। सोचो कितना ज़्यादा फायदेमंद हो गया है बच्चों। आगे छठा बड़ा पहले 4 नंबर का था, अब सीधा 8 नंबर का कर दिया गया है। इसके बाद बच्चों सातवां पहले 8 नंबर का था, अब सीधा 11 नंबर का कर दिया गया है। और आठवां बच्चों पहले 4 नंबर का था, अब सीधा 6 नंबर का कर दिया गया है। और नौवां बच्चों पहले 2 नंबर का था और अभी भी 2 नंबर, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। अब बच्चों 10वां पहले 5 नंबर का था, अब सीधा 8 नंबर का कर दिया गया है। और 11वां बच्चों पहले 2 नंबर का था और अभी भी 2 नंबर, इसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। आगे 12वां बच्चों, 12वां पहले 6 नंबर का था, अब सीधा 6 नंबर का, इसमें भी कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। 16वां 14वां बच्चों 13वां, अब 13वां बच्चों पहले 14 नंबर का था, अब सीधा 16 नंबर का कर दिया गया है। और संभावना बच्चों पहले 10 नंबर का था, अब सीधा 14 नंबर का कर दिया गया है। तो ये देखो कितने सारे यहाँ पर बड़ा चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर क्या बोला, जनरल विकल्प के साथ दर्शाया गया प्रश्न गुण नमूना प्रश्न पत्र प्रमाणे अन्य प्रश्न पत्र माटे गुणभार थोड़ा सा अलग भी हो सकता है। मतलब और भी कोई मॉडरेटर जो पेपर वगैरह डिजाइन करते हैं वो लोग थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं। बाकी लगभग 90% केसेस में बच्चों आपको यही के यही गुणभार आपको देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बताऊंगा बच्चों कि इसका पेपर स्टाइल क्या है और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से आपको 3 चैप्टर करने से आप पास हो जाओगे। मात्र तीन चैप्टर करने से, हाँ जी हाँ बच्चों मैं क्या कह रहा हूँ, मात्र 3 चैप्टर से आप करके पास हो जाओगे। अरे भाई सच कह रहा हूँ भाई, मिठाई उठाई तो बनती है, मात्र 3 चैप्टर करने से पास। और बताऊंगा कैसे पास होना है, वो ट्रिक भी आपको बताने वाला हूँ। ध्यान से आपको क्या करना है, समझना है। चलिए आगे बढ़ते बच्चों, एक एक चीजों को हम यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं।
चलिए आगे बढ़ते बच्चों, यहाँ पर हम इसके मार्का समझ लेते हैं कि कैसे क्या पूछा जाएगा। 1 से लेकर के 24 तक के जो क्वेश्चन होंगे बच्चों, उसके अंदर बच्चों आपको क्या बोला, 1 से 24 तक के प्रश्न दिए होंगे और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। और आ विभाग में हेतु प्रश्न होए, मतलब आपको यहाँ पर एमसीक्यू देखने को मिलेगा। एमसीक्यू में कौन कौन से क्या क्या चीज देखने को मिलेगा, एक तो बड़ा आपको यहाँ पर एमसीक्यू देखने को मिलेगा, MRQ ये भी देखने को मिलेगा, और खाली जगह भी देखने को मिलेगा, सही गलत देखने को मिलेगा, जोड़ को देखने को मिलेगा, एक वाक्य के उत्तर भी देखने को मिलेगा। मतलब इस बार एमसीक्यू में बच्चों आपको एक तो एमसीक्यू भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और खाली जगह भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, सही गलत भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, सही जोड़े भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और एक एक वाक्य के जो क्वेश्चन आंसर आते हैं बड़ा उसकी भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यानी 24 नंबर कर तो दिया है, पर 24 नंबर में इतने सारे चीज़ों को हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और ये कितने नंबर देने वाला है हमको, सेक्शन ए में आप हमको 24 नंबर देने वाला है। और बच्चों 24 नंबर आप सभी को लेना है। और बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर सारे सवाल तो हमें आ जाएगा, लेकिन हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एमसीक्यू में। तो टेंशन मतलब बच्चों एमसीक्यू की प्रॉब्लम मैं दूर कर दूंगा, मैं आपकी प्रॉब्लम को दूर कर दूंगा। लेकिन बच्चों दूर तभी हो पाएगा जब जिस तरीके से मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, आपको भी बड़ा मेरे लिए मेहनत करनी होगी। क्या करना होगा, करना कुछ नहीं है, वीडियो के नीचे यहाँ पर बड़ा सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको दबा लेना है, लाइक कर देना है और बच्चों साथ साथ में अपने दोस्तों को भी क्या करना है, शेयर करना है। जिस दिन बड़ा मेरे यूट्यूब चैनल पर बच्चों 2K subscriber complete हो जाएंगे, उसी दिन बच्चों मैं क्या करूंगा, यहाँ पर 15 के 15 पेपर सॉल्यूशन बच्चों हिंदी में आप सभी को प्रोवाइड करने वाला हूँ। उसका थोड़ा सा पेड कोर्स होगा बच्चों, लेकिन PDF के स्वरूप में लोगे बेटा तो आपको मात्र 15 पेपर मात्र बच्चों 70 रुपये में आपको फ्री में दे दूंगा बेटा। सिर्फ 70 रुपये, मात्र 70 रुपये में बच्चों आपको 15 पेपर सॉल्यूशन के साथ दिया जाएगा। लेकिन जिस दिन 2K complete हो जाएगा उस दिन, ठीक है बच्चों, ठीक है, क्लियर होगा। I hope यहाँ तक समझ में आपको आ रहा होगा। आगे बढ़ते बच्चों 25 से लेकर 37 तक के क्वेश्चन आपको सेक्शन बी के अंदर देखने को मिलेगा बच्चों। इसमें बच्चों आपको क्या होगा कि आपको 13 प्रश्न दिया होगा और 13 में से कोई भी 9 करना है। ओहो, सोने पे सुहागा, बढ़िया क्वेश्चन आ गया, सोने पे सुहागा, बढ़िया क्वेश्चन आ गया। अब क्या करना होगा बच्चों, यहाँ पर देखो 13 में से आपको कितने क्वेश्चन करना है, सिर्फ मात्र 9 क्वेश्चन करना है। 13 में से बच्चों मात्र 9 क्वेश्चन करना है। भाई कितना जलसा। और सभी क्वेश्चन के एक क्वेश्चन का उत्तर आपको 2 मार्क्स मिलेगा, एक क्वेश्चन करने से आपको 2 नंबर मिलेंगे। मतलब 13 में से कोई भी 9 करना, भाई जलसा जलसा जलसा, भाई आपको 18 नंबर यहाँ पर फोकट के मिल जाएंगे। उसके बाद बच्चों 38 से 46 तक सेक्शन सी के अंदर बच्चों आपको 9 में से कोई भी 6 क्वेश्चन करना है बच्चों। 9 में से कोई भी 6 क्वेश्चन आपको कंप्लीटली करना होगा। सोचो कितना फायदेमंद क्वेश्चन बच्चों। आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन बच्चों आपको कितने नंबर मिलेगा, 3 नंबर मिलेगा, मतलब ऐसे मिला के आपको 18 नंबर होने वाला है।
भाई इस बार मैथमेटिक्स में सच में कह रहा हूं बड़ा 80 में से 80 रिजल्ट आएंगे, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। बट तैयारी blueprint के अकॉर्डिंग करोगे तो 100% सक्सेस हो जाओगे। लेकिन blueprint को पहले प्रॉपर तरीके से समझना पड़ेगा, कहना क्या चाहता है वो, ठीक है। अगर वो तुम समझ गए ना तो मैं कहता हूं बोर्ड के अंदर 80 में से 80 लाने से कोई रोक नहीं सकता आपको बड़ा। बस उसी के अकॉर्डिंग तैयारी करो, विश्वास रखो, ओपन चैलेंज कह रहा हूं बच्चों, उसी के अकॉर्डिंग ही आएगा, उसके बाहर का एक भी क्वेश्चन नहीं होने वाला है। लेकिन शर्त इतनी होगी बेटा, बिना पढ़े कुछ नहीं होगा, बिना मेहनत किए कुछ नहीं होगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी। कोई कह दे कि भाई चलो मैं आपको आईएमपी दे देता हूं, आप इसे पढ़ लो, हो जाएगा आपका काम, तो कभी भी ऐसी चीजों पे विश्वास मत करो बच्चों। सब पढ़ना है आपको, सब पढ़ना है, और जिसकी पढ़ने की इच्छा ना हो फिर भी बता देना, उसके लिए नया तरीका निकालूंगा मैं। और अगर आप लोगों को लग रहा है, डर लग रहा है कि सर मैथ में मुझे डर लग रहा है, मैथ में फेल हो जाऊंगा, तो मुझे कमेंट करो, मैसेज करो, मैं आप लोगों को पर्सनली गाइड करूंगा कि किस तरीके से मैथ में तैयारी करना है। सभी बच्चों की हेल्प करूंगा, सभी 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 बच्चों की हेल्प करूंगा। बस आप सब का सहयोग, आप सभी का सपोर्ट चाहिए बस मुझे, और बाकी आग लगा दूंगा मैं बच्चों। लेकिन मेहनत आपको करनी होगी। जैसा बोलोगे वैसा पढ़ाऊंगा, एकदम डिटेल में पढ़ाऊंगा, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा, बस पढ़ना आपको होगा, मेहनत आपको करना होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं 47 से 54 तक के क्वेश्चन बच्चों, जो आपको सेक्शन डी में मिलेगा। सारे बड़े बड़े क्वेश्चन होंगे, यानी एक क्वेश्चन बच्चों आपको कितने नंबर का होगा, 4 नंबर का। और यहाँ पर टोटल आपको बच्चों 8 प्रश्न दिए होंगे। 8 में से आपको मात्र 5 क्वेश्चन करना, कोई भी 5 करना है, 8 में से कोई भी 5 करना है बच्चों, तो आपको 20 नंबर मिल जाएगा। अब आपके दिक्कत मन में क्वेश्चन आ रहा है कि सर ये तो हम समझ लिए, अब blueprint दिखा दीजिए कौन से चैप्टर में से क्या क्या एमसीक्यू पूछ रहे हैं, कौन कौन से चैप्टर में से एमसीक्यू आएगा, कौन कौन से चैप्टर में से एमसीक्यू नहीं आएगा, वो बता दीजिए, बाकी तो तैयारी मैं अपने आप से कर लूंगा। चलिए वो भी समझ लेते हैं बच्चों। चलिए बच्चों यहाँ पर देखो बच्चों, नमूना प्रश्न पत्र आपके सामने आ गया है, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर कुछ सूचना लिखा है, पढ़ लो आप। प्रश्न पत्र में बड़ा कुल कितने प्रश्न होंगे, टोटल 54 क्वेश्चन होंगे। कोई भी पेपर उठा के देखो बच्चों, आपको 54 क्वेश्चन से ज्यादा क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा। ए बी सी डी कितने विभाग आने वाले बच्चों, 4 विभाग आने वाले, ए बी सी और डी विभाग आने वाला।
और बच्चों इसमें बच्चों आपको जर्नल विकल्प भी दिया गया है और विभाग का सूचना के सामने बड़ा उसके साइड में बच्चों आपको उसका गुणभार लिखा होगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। और बच्चों जरूरी लागे तो आकृति भी बनाना पड़ेगा। अगर लग रहा है कि भाई आकृति बनाने की जरूरत पड़ रही है तो आपको आकृति भी बनाना पड़ेगा। और बच्चों यहाँ पर नया विभाग आपको नया पेज से ही लिखना शुरू करना होगा। फिर से कह रहा हूँ बच्चों, नया विभाग नए पेज से नहीं, नया सेक्शन नए पेज से ही आपको लिखना होगा बच्चों। और याद रखना प्रश्नों के जो जवाब होंगे बच्चों वो सीक्वेंस वाइज होना चाहिए, मतलब एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, मतलब जो सेक्शन आप चालू करते हैं उस सेक्शन के नंबर आगे पीछे मत करना मेरे प्यारे बच्चों। हाँ, सेक्शन आगे पीछे करके लिख सकती हो, लेकिन सेक्शन के नंबर आगे पीछे नहीं कर सकती। सेक्शन पहले आपने सेक्शन डी किया तो आप सेक्शन सी करो, डी करो, ई करो, कोई भी सेक्शन करो चलेगा, बट सेक्शंस के नंबर आगे पीछे नहीं करना है। सेक्शन का नंबर आगे पीछे आपको नहीं करना है, बस इस बात का ध्यान रखना बच्चों, ठीक है। और दूसरा, कैलकुलेटर, स्मार्ट वॉच और डिजिटल वॉच का उपयोग आपको नहीं करना है बच्चों। आप लोग क्लास 10th में हो बच्चों, ठीक है, तो आप लोगों को गलती से भी बच्चों कैलकुलेटर, स्मार्ट वॉच और डिजिटल वॉच का इस्तेमाल मत करना प्लीज़ बच्चों। मैं आप लोगों के सामने हाथ जोड़ रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि कैलकुलेटर, स्मार्ट वॉच और डिजिटल वॉच का इस्तेमाल मत करो बच्चों, ठीक है। और अभी से करना शुरू करोगे तो तुम्हारे दिमाग पर क्या असर पड़ेगा बच्चों, ठीक है। इसलिए हमेशा माइंड का इस्तेमाल करो, दिमाग का इस्तेमाल करो। आगे बढ़ते बच्चों, स्पष्ट वाचाए तेवु हस्त लेखन करूँ। बच्चों इस तरीके से आपको पेपर लिखना है कि सामने वाला आपकी राइटिंग को पढ़ सके। जरूरी नहीं है बच्चों कि आपकी राइटिंग एकदम गंदी है। अगर एकदम गंदी राइटिंग निकालोगे बड़ा, कौन आपको मार्क्स देगा? इसलिए राइटिंग इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके लिए बोर्ड के एग्जाम में। अगर आपकी राइटिंग गंदी है पर राइटिंग को इस तरीके से लिखो कि सामने वाला रीड कर सके, सामने वाला पढ़ सके, बस इतना बना लो, इतना तो कर सकते हो, ठीक है। मैं इसीलिए कह रहा हूँ, हर बच्चे को जब पढ़ाता हूँ ना मैं, हर बच्चे को मैं एक ही चीज का रिक्वेस्ट करता हूँ कि बेटा हैंड राइटिंग सुधारो, हैंड राइटिंग सुधारो। इवन बेटा मेरा खुद की राइटिंग बहुत गंदी है, लेकिन मैंने भी बेटा बोर्ड में बहुत ही सुधार के लिखा था, ठीक है। अगर मैं बोर्ड में राइटिंग सुधार के नहीं लिखा होता तो शायद मेरे नंबर भी नहीं आते, ठीक है बेटा। मैंने भी बहुत ही इस तरीके से मैं स्टडी करता था और मैंने प्रॉपर तरीके से एनालाइज और रिसर्च करके पढ़ता था। आपके टाइम पे बच्चों ऐसे बहुत सारे यूट्यूब चैनल होंगे जो आप लोगों को गाइड कर रहे हैं, आप लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारे टाइम पे बच्चों जब हम पढ़ते थे तब बड़ा कोविड-19 के पहले बड़ा इतना यूट्यूब पे क्रेज नहीं था, इतना यूट्यूब पे वीडियो नहीं बनाया जाता था, लेकिन अभी तो यूट्यूब पे हज़ारों वीडियो आपको मिल जाएंगे, है राइट। लेकिन बड़ा क्या आप लोग मेहनत कर रहे हो? आप लोगों को इतनी सारी फैसिलिटी मिलने के बाद भी अगर उस फैसिलिटी का इस्तेमाल ना करो तो सबसे बड़े मूर्ख आप ही हो रहा।
ठीक है, तो मेहनत करो बच्चों, रिजल्ट सुधर जाएगा। ठीक है, माँ बाप का नाम रोशन हो जाएगा। एक बार आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ बच्चों, अगर एक बार माँ बाप का नाम रोशन कर दिए तो सच कहता हूँ बच्चों आपका रिजल्ट बेहतरीन बनेगा। चलिए अब एक एक करके समझ लेते हैं बच्चों। अब यहाँ पर सेक्शन ए देखो बच्चों, सेक्शन ए में सबसे पहले बच्चों यहाँ पर आने वाला है आपको 1 से 6 क्वेश्चन पूछेंगे बच्चों। क्या आने वाला है? विकल्प वाले, यानी MCQ आने वाला है, 6 क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए बच्चों। अब यहाँ पर देखो ये जो क्वेश्चन पूछा है क्वेश्चन नंबर 1, ये कहाँ से लिया गया है? चैप्टर नंबर 3 में से लिया गया है। तो आपको चैप्टर नंबर 3 के क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी होगी। सर आप MCQ लाएंगे कहाँ से? अरे भाई सत्यम सर के पास हजारों MCQs पड़े हुए हैं, टेंशन काहे को लेते हो? MCQ के हजारों PDF मैं आपको सेंड कर दूंगा। ठीक है, मैंने बड़ा यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बच्चों एक यूट्यूब चैनल का लिंक दिया हुआ है, सॉरी व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। वहां पर मैं हजारों MCQs में आपको सेंड कर दूंगा। मैं वहां से जाकर बड़ा आप लोग डाउनलोड करके सॉल्यूशन करो। और अगर आप लोगों को MCQ solution नहीं आता है तो मैं सॉल्यूशन के साथ में आपको भेज दूंगा। प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस। उसके बाद चैप्टर वाइज भेजूंगा, जैसे चैप्टर 3 का भेजूंगा पहले, फिर उसके बाद बच्चों ये कौन से चैप्टर का, ये चैप्टर नंबर 4 का है MCQ, तो चैप्टर 4 के MCQ आएंगे, फिर ये चैप्टर नंबर 5 के MCQ आएंगे, फिर ये चैप्टर नंबर 7 का आएगा, फिर ये चैप्टर नंबर 8 का है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखो ये चैप्टर नंबर 14 मतलब बच्चों ये ओल्ड बुक के हिसाब से 14 है, बट नए बुक के हिसाब से देखा जाए तो ये 13 चैप्टर होगा। ठीक है, और ये चैप्टर नंबर 1 है। और बच्चों उसके बाद ये चैप्टर नंबर 2 का है। आइए देखो ओल्ड बुक के कौन बड़ा चैप्टर नंबर 15, यानी कि न्यू बुक के हिसाब से बात करूँ तो चैप्टर नंबर 14 का है। ठीक है बच्चों, चलिए, और ये चैप्टर नंबर 8 का, ये चैप्टर नंबर 10 का है, ये चैप्टर नंबर 14 का है, ये चैप्टर नंबर 1 का है। अब ये एक एक वाक्य वाले बच्चों हैं, ठीक है, ये एक एक वाक्य मतलब विधान खर सही है गलत है, तो ये चैप्टर नंबर 2 का है, ये चैप्टर नंबर 3 का है, ये चैप्टर नंबर 5 15 का है। और बच्चों यहाँ पर देखो एक एक शब्द में उत्तर लिखिए, तो देखो ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे, जो पूछेंगे समांतर श्रेणी का एनवा पद का सूत्र बताइए, तो सूत्र आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो जिसे चैप्टर नंबर 5 में से आएगा, फिर चैप्टर नंबर 10 में से आएगा, पूछेंगे वर्तुल में वधु में वधु कितने समांतर स्पर्शक होते हैं, तो 2 होता है। विवृत में अधिक से अधिक कितने समांतर स्पर्शक होते हैं, तो 2 होते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या होना चाहिए आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये चैप्टर नंबर 15 का, ये चैप्टर नंबर 14 का है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो जोड़े बनाओ, तो जोड़े बनाने वाला भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, तो ये भी क्वेश्चन आपको क्या करना होगा, प्रैक्टिस करना होगा। अब मैंने सामने बड़ा कौन से चैप्टर का कौन सा MCQ बड़ा सामने लिख दिया है। अब इसके अकॉर्डिंग अगर तैयारी करोगे तो जो जो चैप्टर के MCQ पूछा गया है तो वो चैप्टर के MCQ solve सारे चैप्टर के कर लो।
और बच्चों चैप्टर का एमसीक्यू नहीं पूछा उसको मत करो, काम हो गया ना आपका। तो इस तरीके से स्मार्ट तरीके से बड़ा पेपर को सॉल्व करो। अगर रिसर्च करके करोगे ना तो डेफिनेटली रिजल्ट तो बेहतरीन आने ही वाला है, इसकी गारंटी मैं लेता हूं बच्चों, लेकिन मेहनत आपको करनी होगी। आगे बच्चों अब बात करते हैं सेक्शन बी। तो बच्चों सेक्शन बी में अब बेनिफिट मैं आपको बताता हूं बच्चों। सेक्शन बी में क्या बोल रहा है कि 13 में से कोई भी 9 क्वेश्चन करना है। तो यहाँ पर देखो एक तो चैप्टर नंबर 2 में से बड़ा आपको 2 क्वेश्चन पूछा है, चैप्टर नंबर 2 में से ये भी चैप्टर नंबर 2 में 2 क्वेश्चन पूछ लिया, आपको करना कितना है 9, 2 हो गया। आगे चैप्टर नंबर 4 है, अगर आपको नहीं आता तो मत करो। चैप्टर नंबर 5 में से बच्चों आपको 2 क्वेश्चन पूछेंगे, 4 हो गया, 2 ये और 2 ये, 4 क्वेश्चन हो गया। चैप्टर 7 में से 2 क्वेश्चन आएगा, 6 क्वेश्चन हो गया। चैप्टर 8 में से 2 क्वेश्चन आएगा, हो गया ना 9 नंबर का, 2 4 6 और 8। एक और कर लो बेटा, चैप्टर नंबर 9 आता है 9 कर लो, नहीं तो फिर चैप्टर नंबर 14 आता है तो 14 कर लो बेटा। अब 12वां और 13वां नहीं करना मत करो। तो यहाँ पर फिर भी मैंने बोला जो क्वेश्चन जिस देखो ये चैप्टर नंबर 2 का, ये चैप्टर नंबर 2 का, ये चैप्टर 4 का, ये चैप्टर 5 का, ये चैप्टर 5 का, चैप्टर 7 का, चैप्टर 7 का, चैप्टर 8 का, चैप्टर 8 का, और ये चैप्टर 9 का, ये चैप्टर 13 का, ये चैप्टर 12 का, ये चैप्टर 14 का है। और बच्चों इसी के अकॉर्डिंग ही एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा उसी चैप्टर का। देखो जैसे मान लो यहाँ पर 28 नंबर है तो 28 नंबर पे आपको चैप्टर 5 का ही क्वेश्चन मिलेगा, ये फाइनल है बच्चों, कोई भी पेपर उठा के देख लेना। और 29 नंबर पे बच्चों आपको चैप्टर 5 का ही क्वेश्चन मिलेगा, ये फाइनल है। और मैं कह रहा हूँ बच्चों जैसे मैंने यहाँ पर कहा कि 25 नंबर पे चैप्टर नंबर 2 का ही क्वेश्चन आएगा, वो फाइनल है बच्चों, फिक्स है कि चैप्टर 25वें नंबर पे आपको चैप्टर नंबर 2 का ही क्वेश्चन मिलेगा, वो फाइनल है, वो फिक्स है बच्चों, चेंज नहीं होगा। तो इसी के अकॉर्डिंग तैयारी कर लो भाई, आपको सबसे इजी बता रहा हूँ, ठीक है। अब मान लो अगर सेक्शन बी में कौन कौन से सर चैप्टर आपको रेडी करना चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा चैप्टर नंबर 2 कर लो, 5 कर लो, 7 कर लो और 8 कर लो और 14 कर लो, बस इतने चैप्टर बड़ा चैप्टर नंबर कर लो बड़ा, आपका सेक्शन बी में काम कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि 2 में से 2 आएगा, 5 में से 2 आएगा, 7 में से 2 आएगा, 8 में से 2 आएगा, 14 में से 1 आएगा। इसके अकॉर्डिंग तैयारी कर लो भाई, आपके सेक्शन बी में 18 में से 18 नंबर आपको पक्के मिलेंगे बच्चों। सब करने की जरूरत नहीं है, आपको जैसा बता रहा हूं ना, अगर वैसे प्रैक्टिस करोगे ना, open challenge, best and best result आएगा। लेकिन तैयारी जैसे मैं बता रहा हूं, अगर इस तरीके से करोगे सुपर डुपर रिजल्ट आएगा बच्चों। चलिए अब बात करते हैं सेक्शन सी। तो सेक्शन सी में बच्चों क्या होगा, 9 क्वेश्चन दिए होंगे, 9 में से कोई भी 6 क्वेश्चन आपको कंप्लीटली करना होगा और 18 नंबर आपको मिलने वाले, यानी एक क्वेश्चन 3 नंबर का होगा, ठीक है बच्चों। चलिए अब यहाँ पर देखो कौन कौन से चैप्टर से पूछा गया, जैसे 38वां और 39वां, ये तीनों के तीन बड़ा, ये दोनों 38 और 39 दोनों चैप्टर नंबर 3 में से पूछा गया, मतलब 2 क्वेश्चन पूछा गया। अपने को करना कितने, 6 क्वेश्चन करना, 2 तो आपको यहीं पे मिल गया, फिर पांचवें में से बड़ा 1 मिलेगा, फिर सातवें में से 2 मिलेगा, 10वें में से 2 मिलेगा। हो गया ना आपके 2 क्वेश्चन ये, 2 क्वेश्चन ये, 2 क्वेश्चन ये करोगे, 6 नंबर 6 क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही हो गए। अब बाकी चैप्टर यहाँ पर दिए, 14 15 भी दिए। आपको जो जो चैप्टर करना चाहो वो चैप्टर आप आसानी से बड़ा यहाँ पर आराम से पास हो सकते हो, हंसते हंसते पास हो जाओगे बच्चों। आप सेक्शन सी में कौन कौन से चैप्टर करना चाहिए आपके इजी के लिए अगर बताऊं बच्चों, तो एक तो लिए चैप्टर नंबर 14 हो गया, चैप्टर नंबर 15 हो गया, और चैप्टर नंबर 7 हो गया, चैप्टर नंबर 10 हो गया। ये आपके लिए ईजी चैप्टर है, आप ये चैप्टर भी कंप्लीटली कर सकते हो, ये आपके लिए सबसे ईजी चैप्टर होगा। आप ऐसे भी प्रैक्टिस कर सकते हो, या आपको इसमें से जो चैप्टर इजी लगे आप वो चैप्टर प्रैक्टिस कर। चैप्टर 3 इजी लगता है तो चैप्टर 3 कर लो, चैप्टर 5 इजी लगता है तो चैप्टर 5 कर लो, चैप्टर 7 इजी लगता है तो चैप्टर 7 कर लो, चैप्टर 10 इजी लगता है तो चैप्टर 10 करो। मान लो चैप्टर 7 आपको हार्ड लग रहा है तो आप चैप्टर 3 ले लो, आपके लिए एकदम ईजी हो जाएगा। लेकिन भाई तैयारी तो आपको ही करना पड़ेगा ना। अब आपको जो भी चैप्टर नहीं आता ना बच्चों, कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करो, उसको पूरा प्रॉपर बेसिक से वीडियो बनाऊंगा, पूरा प्रॉपर बेसिक से वीडियो बनाऊंगा, 100% आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ठीक है बच्चों, चलिए यहां तक क्लियर। आगे बात करते हैं बच्चों, अब हम बात करते हैं सेक्शन डी। सेक्शन डी बच्चों पूरा का पूरा 20 नंबर मिलने वाला है आपको, और 8 में से कोई भी 5 करना है। तो मैं आप सभी लोगों को एक रेकमेंड करूंगा बच्चों, एक तो आपको कंपलसरी बच्चों क्या करना है, प्रमेय करना है, ये वाला क्वेश्चन सभी बच्चों को। और एक और मैं आप लोगों को बता दूं, सुमड़ी में बता रहा हूं, किसी को बताना मत, प्रमेय 6.1 100% बोर्ड के अंदर आएगा, किसी को बताना मत, ठीक है। क्या कह रहा हूं, प्रमेय 6.1 इन थेल्स प्रमेय, जिसको कहते हैं हिंदी में हम लोग समप्रमाणता मूलभूत प्रमेय, उसका दूसरा नाम क्या है, समप्रमाणता मूलभूत प्रमेय, यानी समान अनुपात मूलभूत प्रमेय, ठीक है, जिसे प्रमेय 6.1 है बच्चों। किताब में देखोगे प्रमेय 6.1, ये 100% बोर्ड के एग्जाम में आएगा ही आएगा। भाई 5 क्वेश्चन करना है, एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आगे देखो, अब देखो छठे चैप्टर में से 2 क्वेश्चन पूछ रहे, पर अगर छठा ये वाला नहीं आता कोई बात नहीं, लेकिन प्रमेय आपको आता है, प्रमेय कर लेना है। उसके बाद बच्चों यहाँ पर देखो, उसके बाद बच्चों यहाँ पर देखो क्या पूछा है, चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 5 आपको नहीं आता तो कोई बात नहीं, ये दोनों चैप्टर मत करो। आप 14वां चैप्टर के 2 क्वेश्चन कर लो और 15वां क्वेश्चन के 15 चैप्टर के 2 क्वेश्चन कर लो। दो क्वेश्चन ये, 2 क्वेश्चन ये, 4 और एक प्रमेय, टोटल कितने हो जाएंगे बच्चों, 5 हो जाएंगे। तो बस तैयारी कौन कौन सा करना है, एक तो आपको यहाँ पर करना है प्रमेय 6.1 करना है, फिर उसके बाद 14वां चैप्टर करना है और 15वां, 14 में से 2 क्वेश्चन और 15वें में से 2 क्वेश्चन, तो दो दो क्वेश्चन ये और एक क्वेश्चन ये, टोटल मिला के कितना क्वेश्चन हो गया, 5। और आप लोगों को करना क्या था, 8 में से आपको 5 क्वेश्चन करना था, आपको मिल गया ना। तो इस तरीके से बच्चों अगर आप प्रॉपर तरीके से यहाँ पर तैयारी करते होगा तो आपके 100% रिजल्ट यहाँ पर आएंगे बच्चों। तो I hope, उम्मीद करता हूँ बच्चों आपको ये सारे टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो गया।
अब बहुत सारे बच्चे यह बता रहे थे कि सर पास कैसे हुए, ये तो मैंने बता दिया 80 में से 80 रिजल्ट कैसे आएंगे, ये मैंने बताया। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि बच्चों को पास कैसे होना है। सर पास होने के लिए कोई तरीका बता दो, पास कैसे हो, पास होने के लिए कोई उपाय बता दीजिए, कोई रामबाण इलाज दे दीजिए। अब इलाज बता देता हूं, वो भी देख लो। देखिए बच्चों, क्लास 10 बेसिक मैथ में बच्चों को पास होने के लिए क्या करें, तो बच्चों पास होने के लिए आपको यहाँ पर बच्चों जो जो चैप्टर बता रहा हूँ सबसे पहले जाके वो चैप्टर प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। एक तो आप चैप्टर नंबर 2 एकदम अच्छे से कर लो कंप्लीटली, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं बड़ा। एक है 2.1 कर लो और 2.2 कर लो बस, और इसके उदाहरण कर लो, चैप्टर खत्म। चैप्टर 14 बच्चों आप सभी लोगों को पूरा पूरा चैप्टर करना पड़ेगा कंप्लीटली पूरा, अगर पास होना है। चैप्टर 30 मतलब कि ओल्ड के अकॉर्डिंग बड़ा 14वां चैप्टर होगा, तो 14वां चैप्टर को बच्चों बहुत ही डिटेल में एक एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, तो आपके पूरे 16 नंबर आपको मिल जाएंगे। और जो अभी 14वां चैप्टर पढ़ा पुराने बुक के हिसाब से बोलूँ 15वां चैप्टर संभावना, तो बच्चों वो चैप्टर आपको कंप्लीटली कर लेना है। कितना नंबर मिलेगा आपको? 14 नंबर मिलने वाला है। उसके बाद बच्चों प्रमेय 6.1 आपको कर लेना है, फिर प्रमेय 10.1, 10.2 आपको कर लेना है। उसके बाद चैप्टर नंबर 5 आपको बच्चों करना है एंड चैप्टर नंबर 7 आपको करना है बच्चों। अगर इतना चैप्टर बड़ा अगर आप आसानी से कर लेते हो ना बच्चों, तो आपके 64 नंबर हुए, पास में 64 नंबर आ जाएंगे। और कोई बच्चा कहता है कि सर पांचवा सातवां नहीं आता, कोई बात नहीं, इसे निकाल दो, सिर्फ चैप्टर 2 फिर 14 एंड 15 प्रमेय कर लो। इतना भी करोगे बच्चों तो भी आपके कितने 48 मार्क्स आ जाएंगे, 48 मार्क्स ये आएंगे। और एमसीक्यू में अगर थोड़े बहुत तुक्का भी लगाते हैं ना, 24 अगर थोड़े बहुत तुक्का भी लगाते हैं ना बच्चों, तो भी मान के चलो अगर 24 में से तुक्का लगाते भी हो, ठीक है, मान लो मैं दे देता हूँ, मान लेता हूँ 10, अगर 10 नंबर तुक्का लगाते हो ना तो कितना नंबर हो जाएगा, 58 नंबर हो जाएगा। और उसके बाद स्कूल वाले अगर मान लो तुमको कितना, मान लो अगर आपको 12 नंबर देते हैं स्कूल वाले, अगर आपको 12 नंबर दे रहे हैं 20 में से, तो आपके कितने हो जाएंगे, आपके 70 नंबर तो ऐसे ही हो जाएंगे। सोचो सिर्फ मात्र 3 चैप्टर करने से आपके जब 70 नंबर हो सकते हैं तो क्यों नहीं बच्चों तैयारी करते हैं। तैयारी करो और ताबड़तोड़ मेहनत करो और रिजल्ट लाके दिखा दो और माँ बाप का नाम रोशन कर दो कि देखो मैं कर सकता हूँ, देखो मैं कर सकता हूँ। बच्चों आप सभी लोग कर सकते हो, सबके अंदर बहुत ताकत है, अपनी पूरी ताकत लगा दो। और जो लोग आपको कहते हैं ना कि बेटा आपसे कुछ नहीं होगा, उनको चैलेंज बोलो, बोलो हम चैलेंज लेते हैं, आपके सामने मैं करके दिखाऊंगा और मैं पास होके दिखाऊंगा। बच्चों आपके अंदर बहुत काबिलियत है, आपके अंदर बहुत भरोसा है मुझे, आप सभी लोग कर सकते हो, कर सकते हो, कर सकते हो, आपको करना ही होगा, ठीक है। आप लोगों को बड़ा किसी के लिए नहीं लिख पड़ा, अपने माँ बाप के लिए करो, अपने आप के लिए करो। और जिसने भी आपको बोला है कि तुम नहीं कर सकते हो, और करके दिखा दो कि मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं। ओपन चैलेंज बच्चों, आप लोगों के रिजल्ट बेहतरीन आएगा, आएगा, आएगा। तो आप लोग मेहनत करना शुरू कर दो। I hope, उम्मीद करता हूं बच्चों आपको ये सारे टॉपिक एकदम डिटेल में क्लियर हो गया है। अगर बच्चों सच में बड़ा मेरा वीडियो आप लोगों को सच में बहुत हेल्पफुल हुआ है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करो बच्चों। अगर शेयर करोगे तो मैं आप लोगों के लिए बड़ा और भी अच्छे अच्छे कंटेंट लाता रहूंगा। और बच्चों कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करो और कौन से वीडियो का एनालाइज आपको रिसर्च चाहिए और कौन से सब्जेक्ट में आप पास होना चाहते हो उसको भी बताइए, एकदम डिटेल में रिसर्च करके लाऊंगा बच्चों, ठीक है। आप लोग बताइए, मैसेज करिए, कमेंट करिए, जरूर मैं आप लोगों के लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। और बच्चों अभी मैं थोड़ा प्रॉब्लम में हूँ जिसकी वजह से वीडियो शूट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो हमेशा रेडी करूंगा, ठीक है। क्योंकि बड़ा अभी बहुत सारा लोड वगैरह हो जाता है और दूसरी चीज़ क्या है बड़ा कि ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लास होता है, जिसकी वजह से बड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा है। अगर वीडियो थोड़ा लेट आए तो थोड़ा कोऑपरेट करना बच्चों, मैं आप लोगों के लिए मेहनत करूंगा। और दिवाली आ रही है बच्चों, और दिवाली में बच्चों दिवाली इस साल थोड़ा कम मनाइएगा, लेकिन पहले मेहनत कर लो बच्चों। एक बार आपको मेहनत करना है, अगर एक बार अगर आपका रिजल्ट सुधर गया ना बच्चों, लाइफ टाइम सेट हो जाओगे आप। बस मेहनत करो, ताबड़तोड़ तरीके से मेहनत करो, रिजल्ट आओ। जय श्री कृष्ण, राधे कृष्ण की जय, जय माता दी दोस्तों, बाय बाय। जय श्री कृष्ण, राधे कृष्ण की जय, जय माता दी दोस्तों।